दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तो इस चैनल पर अब तक की सबसे बड़ी खबरों की अपडेट्स आपको मिलती हैं इसलिए आप रेड बिटन दबाकर आप चैनल को सबस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें और हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताए आप किस राज और किस शहर से हैं जिससे कि हम आपके राज और आपके सहर की हर नियूज आप तक भेज सकें तो दोस्तो बढ़ते हैं पहली बड़ी खबर की ओर जैसे अगली बड़ी खबर है कि पुल्वामा जैसे एक और हमले की फिराक में जैशे मुहम्मद सुरक्षा एजेंसिया एलर्ड पुल्वामा में CRPF के काफले पर हुए आतंग के हमले और उसके बाद दोनों देशों में बढ़ते तनाओं के बाद भी पाकिस्तान अपनी नापाग हरकतों से बाज नहीं आ रहा है खुफिया सुत्रों के मुताबिक जैशे मुहम्मद पुल्वामा हमले की तर्ज पर ही दूसरे बड़े हमले की फिराक में है और इसके लिए त्यारी कर रहा है एक तरफ जहां पाकिस्तान आतंगी संगठनों पर लगाम लगाने का दुनिया के सामने दिखावा कर रहा है वहीं दूसरी तरह वो भारत के लिए खिलाफ आतंगी संगठन जैशे मुहम्मद के सरगना मसूद अज़र की मदद से भारत में एक बार फिर पुल्वामा दोराने की साजिश कर रहा है खुफिया सुत्रों के मुदाबिक पाकिस्तान इस्थित ये आतंगी संगठन इस बार फिर सुरक्षा बलों को ही निशाना बनाने का शडियन्त रच रहा है खुफिया एजन्सियों ने जैश की किसी आतंगी हमले को लेका सुरक्षा एजन्सियों को पहले से कई गुना ज्यादा अलर्ट रहने का निर्देश दिया है खुफिया रिपोर्ट के मुताबिग जैश के आतंगी काजी कुंड और अनंत नाग में आई एडी के जरिये ही सेना और अर्दसायनिक बलों को निशाना बनाने की साजिश रच रहे हैं रिपोर्ट के मुदाबिक जैश के आतंग की आने वाले तीन चार दिनों में इस तरह के आतंग की हमले को अंजाम दे रहे हैं 14 फर्वरी को जम्मो कश्मीर के पुलवामा जिले में जैश मुहम्मद ने आतंग की हमला किया जिसमें C.R.P.F. के 40 जवान शहीद हो गए थे जिहां अंगली बड़ी खबर आ रहे है कि पियम मोदी शुक्रुवार को यूपी में कई विकास योजनाओं का करेंगे लोकारपन और शिलान्यास प्रदान मंतिर ने रेन मोदी शुक्रुवार को उत्तर पृदेश के अपने दोरे पर कई विकास प्रियोजनाओं का लोकारपन और शिलान्यास करेंगे आधिकारी जानकारी के मुताबिक प्रधान मंदिर सबसे पहले अपने संसदी निर्वाचन छेत वारानसी पहुँचेंगे वहाँ वै काशी विश्विनात मंदिर में दर्शन करने के बाद काशी विश्विनात मंदिर संपर्क मार के आधारशिला रखेंगे बाद में प्रधान मंदरी दीन दयाल हस्त कला संग्पल में राष्टी महिला आजीवी का सम्मेलन 2019 में शिर्कत करेंगे और उपस्तित जनसमुह को संबोधित भी करेंगे मोधी वारणसी से कानपुर जाएंगे जहां वैं पनकी उड़ा संयंद्र और 660 मेगावाट बिजली उत्पादन एवं वितरान एकाई का उधगाटन करेंगे प्रदानमंतरी कानपुर से ही वीडियो लिंक के जरीये लखनो मेट्रो रेल परियोजनाओं के दरती चरण के तहत हुए निर्माल कार का भी लोकारपन करेंगे इसके अलावा मोदी अगर आगरा मेट्रो रेल परियोजनाओं का शिलन्यास करने के बाद जनसमू को समोधित करेंगे मोदी उसके बाद गाजियाबाद जाएंगे वहाँ दिलशाद गारडन शहीद इस्थर नया बस अड़े के पास लोकारपन करेंगे इसके अलावा वह शहीद इस्थर इस्थर स्टेशन से मेट्रो रेल को हरी जंडी भी दिखाएंगे प्रदानमंतरी हिंडन एरपोर्ट सीविल टर्मिनल का भी लोकारपन करेंगे इसके अलावा वह दिल्ली गाजियाबाद मेरेड हाई स्पीड आर आर टी एस परियोजना का शिरन्यास करेंगे वह गाजियाबाद में शिक्षा, पेजल, साफ, सफाई, आवास, तथा, सीवरेज, प्रबंदन से जुड़ी कई परियोजनाओं का लोकारपन करने के बाद जनसभा को संबोधित करेंगे जी याँ दोसो अगली बड़ी खबर एक और है कि पाकिस्तान में वाई उसेना के पाईलेट अभिणदन के साथ हुआ था ये सब वाई उसेना के पाईलेट विंग कमांडर से पाकिस्तान में खूफया जानकारी निकलवाने की पूरी कोशिशे की गई थी पूरे मामले के एक पाकिफ सीनियर अधिकारी सूतरों ने बताया कि पाकिस्तानी लड़ाकों विमानों का पीछा करते हुए मेगी किस बिसन दुरखटना ग्रत होने के बाद अभिनंदन नेंदर रेखा के उस पार उतरे जिसके बाद पाकिस्तान में शुरुआती 24 घंटे में अभिनंदन से पाकिस्तान जाच करताओं ने भारती सेना की तैनाती हाई सिक्यूरिटी रेडियो के फ्रिक विंजिस और अनसमेदंशिल जानकारिया निकलवाने की पूरी कोशिश की थी जैशे मोहमत के बाला कोड इस्तितातं की शीविर पर सीमा पार जाकर भारती वायुसेना के मिराज 2000 की तरफ से किये गए हवाहमले के बाद 27 फरवरी के पाकिस्तान के लड़ाकू विमान ने राजवरी सेक्टर में भारती सेना के पृतिष्ठानों को निशाना बनाया है ज इस्तिमाल फ्रिक्वेंसी लड़ाकू विमान की तैनाती और अन्य समेदशील जानकारियों के बारे में पूश्टाच की गई जिया दोसो अगली एक और बड़ी खबर है कि शिच्छकों के लिए 200 अंग के रोस्टर पर अध्यादेश लाएगी सरकार सरकार ने केंदरी विश्विधायलों और कॉलेजों में शिच्छकों के लिए 200 अंग के रोस्टर को लागू करने की खातिर अंतता अध्यादेश लाने का फैसला किया है इस फैसले से पिठडे वर्ग तथा दलित एवं आदिवासी शिच्छकों की नियुक्तिक में आरक्षन सुनिश्चित हो सकेगा इसके अलावा सरकार ने 50 ने केंदरी विधायलों खोलने का भी नडायन लिया है पिठानमजी नेरेन मोदी ने अध्यक्षता में मंत्री मंडल की गुरुवार की बैठक में रोस्टर लागू करने के लिए अध्यादेश लाने तथा 50 ने केंदरी विधायलों खोलने के प्रस्तामों को मंजूरी दी गई बैठक के बाद विध्यमंदरी अरोल जेटली ने पत्रकारों को बताया कि इलहाबाद उच्छे नेयायले के फैसले के कारण विश्विधायले अनुदान आयोग ने जो अधिसूचना जारी की थी उससे पिछडे तथा दलित और अधिवासी सिच्चकों के आरक्षन में व अध्यादेश लाने फैसला किया गया उन्होंने बताया कि मंदरी मंडल ने पचास नए केंदरी विध्यालों की स्थापना की सिद्रांत मंजूरी दे दी है ये अर्ध सैनी छेतरों तथा उन इलाकों में खोले जाएंगे जहां रेलवे के कर्मचारी हैं और जहां केंदरी स्कूल नहीं है ये स्कूल नकसल प्रभाविच छेतरों में भी खोले जाएंगे उन्होंने बताया कि देश में 12,002 केंदरी स्कूल है और तीन विदेशों में हैं 13 अंकोवाली रोस्टर प्रणाली लागू होने से आरक्षित पदों में भारी कमी हो जा रही है हो जा रही कि फैसले को उचितम नहीं ने बरकरार रखा था तब सरकार ने उसे चुनोती देते वे विशेस अनुमती याचिका दायर की थी जिसे आदालत ने खारिच कर दिया था इसके बाद मानस अंसादन विकास मंद्राला ने इस मामले में पुनिशन याचिका दायर की थी लेकिन गत दिनों उचितम नहीं ने इसे भी खारिच कर दी है मानस अंसादन विकास मंद्री प्रिकास जावेडिका ने दो दिन पहले पत्रकारों को बता दिया था कि सरकार 200 अंक्वाली रोस्टर पढाली लागू करेगी और शिचकों के साथ नयाय करेगी जहां दो सब एक और बड़ी ख़बर निकल करा रही कि जम्मो में ग्रेनेड हमला एक युवक की मौत बस स्टैंड के पास हुआ विस्पोर्ट तीस घायल पुलिस ने एक संदिक वी युवक को किया गिरफतार जम्मो कश्मीर पुलिस ने जम्मो बस स्टैंड पर गुरुवार को ग्रेनेड हमले के कुछ घंडों के बाद कश्मीर के कुलगाम जिले से एक युवक को गिरफतार किया और दावा किया कि हमले के पीछे स्थानी आतंगवादी संगटन हिजबिल मुजाहिद्दिन का हाथ है ग्रेनेड हमले में एक वेक्ति की मौत हो गई और तीस अन घायल हो गए जम्मू के पुलिस महा निरिश्यक मनिश कुमार सिंग ने पत्रकार को बताया कि आरोपी की पैचान कुलगाम के यासिर एमद भट के रूप में की गई है और उसने अपने ही अपनी सनलिप्तता कबूल कर ली है आरोपी ने ये भी कहा है कि उसने हिजबुल के निर्देश पर ग्रिनेट पर हमला किया उन्होंने बताया कि घटना के उतुरंदबाए विशेश टीमों का गठन किया गया है और शहर और उसके बाहरी इलाकों में सुरक्षा बढ़ा दी गई है जबकि शहर से बाहर जाने वाले हर वहान को रोक कर जाच की गई श्री सिंग ने बताया कि सिसी टीवी फुटेज और घटनास्तल पर प्रतेश दर्शियों से मली जानकारी के अनुसा जीन्स की जैकेट और पैन पहने हुए तथा लाल रंगा एक बैग लिए हुए यूवक को विस्पोर्ट के बाद घटनास्तल से भागते वे दिखाए दिया जी अगली बड़ी खबर है कि यूपी को मिला सवा लाक करोड से ज्यादा की परियोजनाओ की सौगात केंदरी ग्रह मंतरी राजनास सिंग और उनके मंतरी मंडल सयोगी नितिन गडगरी ने गुरुवार को सवा लाक करोड से ज्यादा की परियोजनाओ का शिलान्यास और लोकारपन किया सिंग और केंदरी भूतल परिवाइन मंदरी नितिन गडगरी ने लोकसभा के आगामी चुनाओं से पहले 1.25 लाग करोड रुपई की विकास परियोजनाओं का शिलान्यास लोकारपन किया इन में 1.10.154 करोड रुपई से ज्यादा की 80 सड़क परियोजनाओं भी शामिल हैं ग्रह मंदरी ने इस मौके पर कहा आज इस एतिहासिक दिन पर लखनो पूरे उत्तर प्रदेश के लिए लखनाओं बन गया है दिवंगर पूर प्रदान मंदरी अटल बिहारी बाच परी चाहते थे कि लखनो एक विश्वस्तरी शहर बने आज जो भी किया जा रहा है वह उनके सपनों को पूरा करेगा बारत पाकिस्तान के तनाओं के बीच इसलामाबाद के दोरे पर चीन के विदेश मंतरी जिया चीन ने बुदवार को ऐलान किया कि पुल्वामा आतंकवादी हमले के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच बड़े तनाओं पर चर्चा करने के लिए उसके विदेश उपमंदरी कोंग शोआनियू इसलामाबाद में है चीन ने ऐसा महल बनाने के जरूरत बताई जिसमें पाकिस्तान अन्न पक्षों के साथ सयोग कर सके चीन के विदेश मंतराले के प्रवक्ता लू कॉंग ने कहा कि विदेश उपमंदरी कोंग की इसलामा यात्रा का मकसद भारत और पाकिस्तान दोनों से जुड़े हालात को लेकर पाकिस्तान से संपर्क करना है उन्होंने यहां एक समधाता सम्मेलन में कहा चीन इस छेतर में शांती एवं स्थिर्ता को बढ़ावा देता रहा है हमें उम्मीद है कि पाकिस्तान और भारत दोस्तान संबंद बनाए रखेंगे जियां दोस्तों अगली बड़ी खबर है कि योजना आयोग की पुरानी अनुशनसा लागू कर रही है मोदी सरकार में च्छाय जिलों में दो-दो नय क्रशी विज्ञान केंदर खोलना है केवीके में नियूक्ति प्रक्रिया पारदशी कर दी गई है पिरते केवीके में कम से कम एक महिला विज्ञानिक रखने का भी प्रावधान किया गया है गुरुवार को बामेती में उन्होंने राजी के क्रशी मंतरी डॉक्टर प्रेम कुमार के साथ मुझफर पूर मध्वनी समस्तिपूर और बेतिया के केवीके का शिलान नयास किया जिया अगली बड़ी खबर है कि क्या राहुल को वायुसेना और क्याग पर भरोसा नहीं राफिल मामले में राहुल गांदी द्वारा प्रधान मंतरी नरेंद मोधी पर निशाना साधिते साधने पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए भाचपा ने ब्रसपतिवार को कहा कि कॉंग्रेस अध्यक्ष को वायुसेना और क्याग पर भरोसा नहीं है तो क्या वो पाकिस्तान पर भरोसा करना चाहते हैं भाचपा के वरिशनेतर रवी शंकर प्रशाद ने समाधाताओं से कहा कि वे इस मामले राफेल में राहुल गांदी के जूट की निंदा करते हैं उन्हें भारती वायुसेना पर भरोसा नहीं है कैग नियंतरक एवा महालेखा परिशाग उत्चितम नियायले पर भरोसा नहीं है उन्होंने सवाल किया है कि क्या वे पाकिस्तान पर भरोसा करना चाहते हैं उन्लेखनी है कि कॉंग्रेस अध्यक राहुल गांदी ने राफिल विमान सौदे से जुड़े दस्तवेज रक्षा मंतराले से चोरी होने को लेगा प्रदान मंतरी नरिद मोधी पर निशाना साधा और दावा किया कि ये इस पष्ट रूप से ब्रश्टाचार का मामला है और इसके लिए प्रदान मंतरी के खिलाफ जाँ चेवम कारवाई होनी चाहिए भाटपा परवक्ता सम्मित पात्रा ने इस बारे में अपने ट्वीट में कहा कि ये पीसी था देखते देखते पीसी गायब हो गया और 2019 में कॉंग्रेस गायब हो जाएगी उन्होंने कहा कि राहूल गांदी भारत के इतियास में सबसे छोटा प्रस कॉंफरेंस करने का गिनीज या लिम का बुक आफ रिकॉर्ड बनाने निकले हैं पातरा ने कहा कि नरेद मोदी की उबलदियों के विस्तार के सामने राहूल गांदी की संचिप्तता परस पर विरोधी है क्या राहुल को पाकिस्तान के सर्टिफिकेट की जरूरत भाजपा बोले राफेल मामले में कॉंगरेस अध्यक राहुल गांदी द्वारा प्रधानमंदी नरिन मोधी पर निशाना साधने पर तीखी प्रतिकरिया व्यक्त करते हुए भाजपा ने ब्रस्पतिवार को सवाल कि जी आदो डोस् Myanmar कोई भी पाकिस्तान को बल प्रियोक से या इसकी धमकी देकर जुगा नहीं सकता भारत पाकिस्तान के तनाओ बढ़ने की बीच आया है उनने शीर से सैने कमांडरों के साथ स्थितरी की समिक्षा करते हुए यह बात कही सरकारी रेडियो पाकिस्तान के अनुसार जनरल बाजवा ने रावल पिंडी में 219 वी कोर के कमांडरों के सम्मेलन में किसी भी धमकी का जवाब देने के वास्ते तयार रहने को लगता सतर्क रहने का निर्देश दिया उन्होंने का पाकिस्तान शांती, स्थायत और प्रगती के सकारात्मक मार्ग पर है कोई भी हमें ताकत के इस्तिमाल के माध्यम से या उसकी धमकी देकर जुका नहीं सकता कमांडरों ने किसी भी दुस्ताहत या आकरमन से देश को बचाने के लिए द्रण इच्छा निश्चे और संकल्ब प्रकट किया जम्मो कश्मीर के पुल्वामा में 14 फर्वरी को जैशे मुहमत के आत्मगाती हमले में सियार पेफ के 40 जवान के शहीद हो जाने के बाद भारत और पाकिस्तान के भी सतनाओं का महल बहुत बढ़ गया है भारत ने 26 फर्वरी को बाला कोट में आतंगवात निरोधक अभियान चलाया इसके अगले दिन पाकिस्ताने वायुसेना ने जाबाजी कारवाई और हवाई संगर्ष में मिग 21 को गिराया एक एबम उसके पाइलेट विंग कमांडर अभिनंदन वर्दमान को पकल दिया वर्दमान को एक मार्च को भारत को सौप दिया गया जिया अगली बड़ी खबार है कि प्रदान मंतरी मोदी ने जारी किये एक दो पाँच दस और बीस रुपए के नए सिक्के नई दिली में प्रदान मंतरी नेरेद मोदी ने गुरुवार को एक रुपए, दो रुपए, पाँच रुपए, दस रुपए और बीस रुपए के नए सिक्के जारी किये जिससे द्रश्ट हीन दिव्यांग भी आसानी से पहचान सकेंगे देश में पहली बार बीस रुपए के सिक्के जारी किये गए हैं, वित मंतरी अरुड जेटली ने इसका यहां इसकी जानकारी देते वे कहा कि इन नए सिक्कों के दर्श्टिहीन दिव्यांग की सुगमता से पहचान कर सकते हैं, मोदी ने दिव्यांगों की मौजूदगी म इन सिक्कों को जारी किया, इन नए और पुराने सिक्कों में अंतर आसानी से किया जा सकता है। जिन 15 उम्मिदवारों की कॉंग्रेस ने पहली लिष्ट जारी की है, उसमें सोनिया गांदी और राहुल गांदी के अलावा कई बड़े नेताओं के नाम शामिल हैं। खड़े होने की बात कही है। ओवैसी ने एर स्ट्राइक को लेकर हो रही राजनीती बंद करने को भी कहा। हर वक्त मोदी सरकार की आलोशना करने वाले ओवैसी ने अब एर स्ट्राइक पर पियम मोदी के साथ खड़े होने की बात कही है। जी हाँ ओवैसी ने एर स्ट्राइक को लेकर देश में राजनीती भी अपने चरम पर है। पुल्वामा में शहीद हुए जवानों के बाद वायसेना की तरफ से की गई कारवाई के बाद से लगाता सवाल खड़े हो रहे हैं। जहां विपक्ष एर स्ट्राइक को लेकर सवाल खड़े कर रहा है तो वहीं अब एक और शहीद की माने एर स्ट्राइक को लेकर सवाल खड़े किये हैं जम्मो किश्मीर के नेशनल कॉन्फरेंस के नेता फारुक अबदुल्ला ने अब एरस्ट्राइक को लेकर सवाल खड़े किये हैं वह कहते हैं कि हमने उनका एक प्लेन शूट किया है अमिश्या जो कहते हैं 300 लोग मारे गए इसका प्रमार कहा है आगे अबदुल्ला कहते हैं अगर आप पूछते हैं तो आप देश के खिलाफ हैं समय आ गया कि आपको सवाल पूछना चाहिए जाहिर है ये कोई पहला मामला नहीं है जब एरस्ट्राइक को लेकर सवाल किये गए हैं विपक्षि से लेकर हर कोई इस पर सवाल खड़े कर रहा है लेकिन आज सरकार को इस मिशन और स्ट्राइक के सबूत पेश किये गए हैं तो जो रडार से कैप्चर किये गए थे मोधी और इमरान की मिली भगस से हुआ पुल्वामा आपको बता दे कि पुल्वामा हमले के बाद से लगतार कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं पुल्वामा में आत्मगाती हमले को लेकर कॉंग्रेस महासचीव का विवादित बयान सामने आया है जिसके बाद काफी हलचल मच गई है आपको पता दे कि कॉंग्रेस के महासची वहरी प्रिशाद ने पीम मोदी पर बेहत विवादि टिपड़ी की है हरी प्रिशाद ने कहा है कि इस हमले में पीम मोदी और इमरान खान की मिली भगत रही है इन दोनों नेताओं की मिले बिना इतना बड़ा हमला संभाव नहीं है एरस्ट्राइक की तस्वीरे राडार और सैटलाइट में कैद है पुल्वामा हमले के बाद भारती वायसेना ने पाकिस्तान के बाला कोट में एरस्ट्राइक कर आतंकियों की नापाग हरकत का बदला लिया वहीं इस बदले के बाद हर कोई वायसेना की तारीफ करता नजर आ रहा था वहीं केंद सरकार के द्वारा इस बदले को राजनिति ग्रूप देने की के बाद विपक्ष में जम कर हमला बोला और राजनिति करने का आरोप लगाते हुए सबूत मांगे ऐसे में आप सरकार को इस मिशन की सभी जरूरी दस्तवेद और तस्वीरे दे दी गई है तो दोस्तों इस खबरों से संबंदि सवालों के लिए हमें कमेंट करके जरूर बताएं और भारत की वीरे सेनाओं को आप क्या संदेश देना चाहते हैं जिससे कि उनका मनोबल उचा रहे हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नही झाल झाल झाल